बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्सा आठ सामा जी का ध्यान के अंतर गयत हमारे अतीत विशै का सातुवा अध्याय देशी जनता को सब्य बनाना राष्ट को सिक्सित करना हम आपको बताएंगे इस पार्ट से संबंदित प्रस्नों के उत्तर अभ्यास प्रस्न उत्तर के माध्यम से सबसे पहले आप देख सकते हैं आप जब पूरा पार्ट पढ़ लेंगे उसके अंत में आप देखेंगे फिर से याद करें और यहाँ पर आपके लिए पहला प्रस् ससक्रतियों का सम्मान और टॉमस मैकाले यहाँ पर लिखा है गुरू महत्मा गांधी आगे लिखा है प्राकरतिक परिवेज में सिक्सा और पाट सालाएं इसके आगे लिखा है अंगरे जी सिक्सा के विरुद तो यहाँ पर बच्चों यह जो है जितने भी लिखे हुए है इनको आपने मेल करना है कि कौन किसके साथ फिट बैठता है तो इसका उत्तर क्या लिखेंगे आप इस फरकार से आप उत्तर बनाएंगे बच्चों इसका बिलियम जोन्स के साथ लिखेंगे प्राचीन ससक्रतियों का सम्मान और रविद्ना टैगोर के साथ लिखेंगे ठीक है बच्चों तो इस प्रकार से आप पहले प्रस्न का उत्तर लिख सकते हैं इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर दूसरा प्रस्न है निमलिकित में से सही या गलत बताएं और कह है सबसे पहले जेम से मिल प्राच्य वादियों के गोर आलोचक थे तो क्या यह सही है यह ग इस बात पर जोर दिया गया था कि भारत में उच्छ सिक्सा का माध्यम अंग्रेजी होना चाहिए तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप उत्तर में लिखेंगे सही ठीक है बच्चों और इसके बाद गयवाला है आपका महत्मा गांदी मानते थे कि साक्सरता बढ़ाना ही सिक्सा का सबसे महत्वपूर्ण उद्देसे है तो क्या ऐसा था बिलकुल था या नहीं तो यहाँ पर लिखेंगे आप गलत बिलकुल नहीं तो क्या था गलत इसके बाद आगे है घह गह में रविन्दा टैगोर को लगता था कि बच्चों पर सक्त अनुसासन होना चाहिए तो यहाँ पर क्या लेखेंगे आप गलत क्योंकि रविन्दा टैगोर ऐसा नहीं मानते थे और इसके बाद बच्चों यह तो था आपका दूसरा प्रस्ण और दूसरे प्रस्ण में क्या-क्या गय जुथे बने हुए उनके उत्तर हमने आपको यहाँ पर दिखाए इसके बाद आईए देख लेते हैं तीसरा प्रस्ण और यहाँ पर है सबसे पहले आप ध्यान देंगे आईए विचार करें और तीसरा प्रस्ण है बच्चों बिलियम जोन्स को भारतिय इतिहास दर्शन और कानून का अध्यान क्यों जरूरी दिखाई देता था उत्तर में क्या लिखेंगे आप उत्तर लिखेंगे भारतिय इतिहास, दर्सन और कानून का अधियन, इस प्रकार से आप एक हैडिंग डालेंगे, उसके बाद पॉइंट बना के लिखेंगे बच्चों, नमबर एक, भारत को समझने के लिए प्राचीन काल में लिखे गए, यहां के पवित्र और कानूनी गरंतों को खोजना वो समझना जरूरी था, दूसरा पॉइंट लिखेंगे, हिंदू और मुसल्मानों के असली विचारूव कानूनों को इनी रचनाओं के माध्यम से ही समझ जा सकता है, तीसरा पॉइंट लिखेंगे बच्चों, बिलियम जोन्स का मानना था कि इस कारे से न केवल अंग्रेजों को भारतिय सस्कृति के से सीखने में मदद मिलेगी, बलकि भारतियों को भी अपनी बिरासत को दुबारा अपनाने और अतीत के लुप्त बैभाव को स प्रकार से लिखेंगे, बात करते हैं यहाँ पर चोथा प्रसन है बच्चों, जेमस मिल और टॉमस मैकाले, ऐसा क्यों सोचते थे कि बारत में यूरोपीय सिक्सा अनिवार्य है, तो यहाँ पर उत्तर क्या लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे, जेमस मिल और मैकाले की सोच है, सोच यहाँ पर हेडिंग डालेंगे आप जेम से मिल और मैकाले की सोच और उसके बाल पॉइंट बना के लिखेंगे भारतियों के बिचारों को अंग्रेजों के अध्यन से रूडिवादी बिचारों वाले लोगों से अलग किया जा सकता है क्योंकि ये अपनी भासा में अधिक बैग्यानिक वा तकनी की सबलताएं प्राप्त नहीं कर सकते दूसरा पॉइंट लिखेंगे आप इनके अनुसार पूर्वी साहित्या अंगभीर और सतही तथा तुरुटियों से भरा हुआ हुआ अवैग्यानिक है यानि कि बैग्यानिक नहीं है तीसरा पॉइंट लिखेंगे इनके अनुसार अंग्रेजी के ज्यान से भारतियों को दुनिया की स्रेश्ट तम साहितिक कृतियों को पढ़ने का मौका मिलेगा वे पस्यमी विज्ञान और दर्सन के छेतर में वे विकास से अवगत हो पाएंगे तो इस प्रकार से आप जो यहाँ पर चौते प्रसनिका उत्तर लिख सकते हैं और वो भी पॉइंट बना कर बात करते हैं बच्चों यहाँ पर पाच्वा प्रसनिका है मात्मा गांधी बच्चों को हस्त कलाएं क्यों सिखाना चाते थे तो उतर क्या लिखेंगे उतर में लिखेंगे हेडिंग डालके बच्चों को हस्त कलाएं सिखाना और पॉइंट बनाएंगे फिर नमबर एक पस उपेक्सा की जाती है दूसरा पॉइंट है गांदी जी का तरक था कि सिक्सा से व्यक्ति का दिमाग और आत्मा विक्सित होनी चाहिए केवल साक्सरता यानि पढ़ने और लिखने की छमता पाले नहीं सिक्सा नहीं होता या नहीं होती इसके बाद तीसरा पॉइंट है दिमाग और आत्मा विक्सित करने के लिए हाथ से काम करना पड़ता है हुनर सीखने पड़ते हैं और यहा जानना पड़ता है कि विविन चीजे किस तरह काम करती हैं तो इस प्रकार से आप अपने इस पांच वे प्रसनिका उत्तर लिख सकते पॉइंट बना कर लिखें बचो अच्छे से इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर छटा प्रसनिय है मात्मा गांदी एसा क्यूँ सोचते थे कि अंग्रेजी शिखसा ने भारतियों को गुलाम बना लिया है उत्तर में लिखेंगे आप भारतियों को गुलाम बनाना और हेड पश्चिमी सब्यता को स्रेश्टतर मानने लगे हैं अपनी सस्कृति के परती उनका गौरा भाव नस्ट हो गया है दूसरा पॉयंट लिखेंगे पश्चिमी सिक्सा में 20 भरा है यहाँ पाप पूर्ण है इसने भारतियों को दास बना दिया है इसने लोगों पर बुरा संसा करते हैं बात करते हैं चौता पॉयंट है बच्चो बिदेशी भासा बोलने वाले अस्थानी या सस्कृत से घिरना करने वाले भारतिया अपनी जनता से जूड़ने के तोर तरीके भूल चुके हैं तो इस प्रकार से आप जो पॉयंट बना कर लेकेंगे च्छटा प्र पर करके देखें और ये एक्टिविटी से समद्धित प्रसने आपके लिए बच्चो साथवा प्रसने है अपने घर के बुजर्गों से पता करें कि स्कूल में उन्होंने कौन-कौन सी चीजे पढ़ी थी तो यहाँ पर तो आपके लिए बच्चो स्वेम आप इसका उतर ल आस-पास के किसी अन्ने स्कूल के इतियास का पता लगाएं तो ये भी आप स्वेम करेंगे क्योंकि ये भी एक्टिविटी से समद्धित प्रसने है बच्चो और आपका स्कूल जहां पर होगा उसके आस-पास किसी अन्ने स्कूल के इतियास के बारे में आप पता लगा सकत यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब और से कर ले और इसी परकार लगातार जुड़े रहे हमारे साथ आपका दिन सुभ हो